नमस्कार दोस्तों, welcome back to your own channel wealth saga. Fourth of October 2024 लगातार दो दिन की सॉलिड धुलाई के बाद बुल्स एकदम पस्त पड़ गए हैं, बिल्कुल टूट गए हैं। अगर हम लोग बात करें आज के दिन के एफ I I data के बारे में, कल के दिन एफ I S ने पंद्रह हज़ार करोड़ की सेलिंग करी थी। आज के दिन फिर से एफ I S ने ऑलमोस्ट टेन थाउजेंड करोड़ की सेलिंग करी है। कुल मिला के कहने का मतलब क्या है? कहने का मतलब ये है दो दिनों के अंदर अंदर पच्चीस हज़ार करोड़ की सेलिंग हो चुकी है from the side of F I I. इसके अलावा दोस्तों कुछ ऐसे stocks हैं जिसमें कि वो थर्टी थर्टी परसेंट के क्रैश का और टारगेट दे रहे हैं, आगे डिस्कस करेंगे। इनफैक्ट दोस्तों आज के दिन तो जो मार्केट में ट्रेड करना नहीं जानते हैं सही तरीके से, तो उनको तो मार्केट ने बहुत कायदे से धोया है। अगर आप आज के दिन के बारे में बात करें, market was so volatile today. In fact morning में मार्केट ने एक सॉलिड अपसाइड दिखाई, जो हमारे क्रूशियल लेवल्स थे, that is fifty two thousand two hundred levels, उसको ब्रेकआउट दिया। ब्रेकआउट होने के बाद एक सॉलिड अपसाइड दिखाई पड़ी कम से कम डेढ़ दो सौ पॉइंट की। उसके बाद दोस्तों नीचे के लेवल पे अगर आप बात करें तो फिफ्टी वन सिक्स हंड्रेड का जो लेवल था वो बड़ा ही क्रूशियल लेवल था, जिसके ब्रीच करने के बाद फिर से हमको करीब 200 पॉइंट्स की डाउन साइड मिली, क्लियर कट डाउन साइड। लेकिन इसके बीच में दोस्तों जो ये हुआ है, जो बेचारे मार्केट को सही से प्ले नहीं कर पाते हैं, I really my heart goes to them. फिलहाल दोस्तों बात करें हम लोग आज के दिन की क्लोजिंग की, कल के दिन निफ्टी बैंक गिरा था हज़ार पॉइंट्स, आज के दिन फिर से निफ्टी बैंक गिरा है चार सौ points. Nifty fifty has fallen two fifty points. Mid cap और स्मॉल कैप के stocks में भी अच्छी खासी धुलाई आज के दिन होती हुई दिखाई पड़ रही है। लेकिन पॉजिटिव चीज़ क्या है कि ग्लोबल मार्केट्स में थोड़ी सी पॉजिटिविटी है, खुशनुमा माहौल दिखाई पड़ रहा है। गिफ्ट निफ्टी भी में, में भी हरियाली दिखाई पड़ रही है, एटी फाइव पॉइंट्स प्लस है। आ, इसके अलावा अमेरिकन मार्केट्स भी पॉजिटिव दिखाई पड़ रहे हैं, ग्रीन दिखाई पड़ रहे हैं। सो ओवरऑल अगर आप मुझसे पूछें कि मार्केट में क्या हो रहा है दोस्तों, तो मेरे हिसाब से if you ask me my opinion, मेरे हिसाब से दोस्तों ये मार्केट वैसी चल रही है जैसे कि एज अ ट्रेडर जिस भी ट्रेडर को चाहिए होती है मार्केट वैसी चल रही है। बिल्कुल क्लियर कट डायरेक्शनल, बिल्कुल हाई मोमेंटम और बहुत सॉलिड वॉलेटिलिटी। अल्टीमेटली एक अच्छे ट्रेडर को क्या चाहिए, मार्केट चाहे ऊपर जाए या फिर नीचे जाए, मार्केट बस जानी चाहिए, मार्केट बस चलनी चाहिए और वो भी डायरेक्शनल चलनी चाहिए। अभी तो दोस्तों मार्केट में क्या है, एक लेवल आप पकड़ लीजिए जो कि अगर आपने अच्छे से स्टडी किया है और वो जैसे ही ब्रीच हो रहा है तो वहाँ से सीधे सीधे टारगेट हिट हो रहा है। सिमिलरली नीचे के लेवल पर जैसे ही वो लेवल ब्रीच हो रहा है सीधे सीधे टारगेट हिट हो रहा है। It's a very very great market and in fact अगर आप इस मार्केट में भी पैसे नहीं बना पा रहे हैं then I really wonder what kind of market you will make money. फिलहाल दोस्तों बात करें हम लोग, अच्छा ऑप्शन बायर्स के अलावा ऑप्शन राइटर्स ही पैसा बना रहे हैं। कल के दिन हम लोग ने ऑप्शन राइटिंग किया था, मॉर्निंग में ही सारे के सारे प्रॉफिट बुक किए। टॉप गेनर्स के बारे में बात करें, Infosys was one and half percent up, O N G C में एक परसेंट की तेज़ी थी, H D F C life, Tech Mahindra, Wipro were the other top gainers. धुलाई वाले stocks में लीड कर रहा था एम एंड एम। बजाज फाइनेंस में दोस्तों वीकनेस थी क्योंकि बजाज फाइनेंस के जो मंथली अपडेट्स आए हैं, जिसमें कि उसने परफॉर्मेंस पोस्ट करी है पिछले चार महीने के फोर मंथ्स के लोवेस्ट ग्रोथ कंपनी ने पोस्ट करी है। इसीलिए मार्केट ने थोड़ी सी धुलाई करी है। Nestle, Hero MotoCorp, B P C L were the other top losers. अब दोस्तों लास्ट एक हफ्ते में जो स्टॉक सबसे ज़्यादा भागा है एक हफ्ते में, वो भी सिर्फ और सिर्फ तीन परसेंट भागा है जे एस डब्ल्यू स्टील। बाकी सारे स्टॉक तो एक परसेंट भी नहीं कायदे से भाग पाए हैं। टॉप लूजर्स के बारे में बात करें, लीड कर रहा है Hero MotoCorp which is fallen almost close to nine percent. इसके अलावा Shriram finance, Axis bank, Reliance, Bharti Airtel. अब दोस्तों रिलायंस खुद करीब करीब साढ़े सात परसेंट टूट चुका है in the last one week. अगर रिलायंस साढ़े सात परसेंट टूटेगा तो दोस्तों मार्केट में तो तीन चार परसेंट की गिरावट बनती है। लेकिन इंटरेस्टिंग चीज़ दोस्तों ये होती है कि मार्केट में एक्यूमुलेशन कहाँ हो रहा है। तो दोस्तों अगर आप पिछले दिन के कंपैरिजन में बात करें तो कोई भी ऐसा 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 स्टॉक नहीं है जिसमें कि आपको लगता हो कि बहुत बढ़िया फंडामेंटल है। हाँ ऑफकोर्स फंडामेंटल तो हैं, अगर आप मुझसे पूछें Britannia great fundamentals, doctor Reddy's great fundamentals, लेकिन ऐसे bluest of the blue chip stocks नहीं है। ये सारे के सारे stocks निफ्टी फिफ्टी के ही हैं। तो अगर आप देखें तो आज के दिन एक्यूमुलेशन हुआ है डॉक्टर रेड्डीज़ में, इसके अलावा एक्यूमुलेशन हुआ है ब्रिटानिया में, Shriram finance, Grasim, H D F C life, ये वो stocks हैं जहाँ पर पिछले दिन के कंपैरिजन में हायर डिलीवरी परसेंटेज दिखाई पड़ रहा है, क्योंकि bluest of the blue chip में तो अच्छी खासी धुलाई हो रही है, अच्छी खासी प्रॉफिट बुकिंग हो रही है। अब दोस्तों आज निफ्टी फिफ्टी का ही अगर आप देख लें तो निफ्टी फिफ्टी में बिल्कुल मार्केट ओपन हुआ 25,100 के लेवल्स पर, सीधे सीधे गया है 25,500, मतलब निफ्टी फिफ्टी ऊपर गया है 400 पॉइंट। उसके बाद जस्ट जस्ट इमेजिन आधे घंटे के अंदर निफ्टी फिफ्टी चार सौ साढ़े चार सौ पॉइंट गिरा है। The kind of volatility market है शोन। लेकिन एंटर यहाँ पर थोड़ा करना था, एंटर करना था जैसे ही ट्वेंटी फाइव वन हंड्रेड के लेवल्स ब्रीच हुए तो वहीं पर एंटर करना था, या फिर आज के लो लेवल्स टूट टूटे वहाँ पर एंटर करना था। लेकिन दोस्तों हम लोग निफ्टी फिफ्टी में ऑप्शन बाइंग करते नहीं है। As a matter of principle, as a matter of learning, हम लोग बाय करते हैं हमेशा निफ्टी बैंक। और निफ्टी बैंक में जो क्लियर कट लेवल थे फिफ्टी टू थाउजेंड टू हंड्रेड जो कल का लेवल था, उसके ब्रीच करने के बाद पैसा बना। नीचे के लेवल दोस्तों फिफ्टी वन सिक्स हंड्रेड का लेवल था, जिसके ब्रीच करने के बाद आज पैसा बना। अल्टीमेटली अगर आप देखें तो नीचे के लेवल पर फिफ्टी वन फोर हंड्रेड तक के लेवल से आए थे, ऊपर भी फिफ्टी टू फोर हंड्रेड तक के लेवल से आते हैं। तो दोस्तों ये जो पॉइंट है ये छोटे छोटे जरूर होते हैं, आपको लगता होगा सर इतना बड़ा तो आपने ट्रेड नहीं किया, ये कन्विक्शन नहीं है। आपको क्या पता दोस्तों यहाँ से मार्केट ऊपर ही जाएगी, तो ये कन्विक्शन नहीं होता। कन्विक्शन होता है कि जिस लेवल पे आप एंटर कर रहे हैं वहाँ से मार्केट ऊपर जानी चाहिए। जिस लेवल पे आप एंटर कर रहे हैं वहाँ पे आपको बहुत बड़े Targets नहीं मिलेंगे, आपका प्रीमियम थर्टी फोर्टी परसेंट ही देगा, लेकिन वो थर्टी फोर्टी परसेंट कन्विक्शन वाला होगा। सो आपके दिमाग में क्वेश्चन होगा सर कि अब क्या गिरावट बाकी है, कितनी गिरावट और हो सकती है, तो उसको हम लोग डिटेल में स्टडी करेंगे कल के दिन निफ्टी वीकली व्यू में। डू नॉट मिस आउट, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। थोड़ा सा मैं जल्दी पोस्ट करूंगा, tomorrow I will try to post it somewhere close to five P M and ताकि आप लोग अच्छे से देख सकें, समझ सकें। Do not miss out tomorrow's video. लेकिन दोस्तों बात कर लेते हैं उस स्टॉक के बारे में जिसमें कि न्यूज़ ये है कि वो 30% क्रैश करने वाला है, और वो भी वो वो स्टॉक जिसमें कि लोग ऐसे भाग रहे थे कि ये स्टॉक तो बस सीधे सीधे मेरे को अरबपति बना देगा। करोड़पति तो आजकल हर कोई बना रहा है। तो दोस्तों स्टॉक का नाम है बजाज हाउसिंग फाइनेंस, और एच एस बी सी ने टारगेट जो दिया है स्टॉक का वो दिया है एक सौ दस रुपये, एक सौ दस, वन हंड्रेड टेन रुपीज़। और उनका मानना यह है कि स्टॉक में जितने, जितना, जितना पंप अप किया गया है उतना ज़्यादा अच्छा बिजनेस नहीं है, और अगले आने वाले कुछ महीनों में हाउसिंग फाइनेंस की मार्केट में प्रेशर दिखाई पड़ सकता है। सो इसलिए उन्होंने सेल रेटिंग दी है बजाज हाउसिंग फाइनेंस को with the target of one hundred ten. आज के प्राइस के बारे में बात करें, स्टॉक रेट कर रहा है 150 के प्राइस पे, तो सीधे सीधे उन्होंने ऑलमोस्ट 30% की सीधे सीधे क्रैक दिया है, 30% से ज़्यादा का ही है। तो 30% का सीधे सीधे उन्होंने बोला है कि इतनी गिरावट आपको होती हुई दिखाई पड़ेगी स्टॉक में in due course of time. अगर आप मुझसे पूछें इसका मतलब क्या है, इसका मतलब सिंपल सा है दोस्तों, एच एस बी सी हो या फिर कोई भी कंपनी हो, ऊपर के लेवल पे प्रॉफिट को कर चुकी है बुक, तो अब वो चाहते हैं नीचे के लेवल पे खरीदना। अब दोस्तों जैसे ही उन्होंने 110 का टारगेट दिया है तो स्टॉक तो गिरेगा। अब स्टॉक जैसे ही गिरना शुरू होगा तो वहाँ पर वो एक्यूमुलेट करना शुरू करेंगे। दोस्तों अगर आप मुझसे पूछें, if you ask my opinion, मैंने आपको जिस दिन इसका आईपीओ आया था और इनफैक्ट जिस दिन इसका आईपीओ लिस्ट होने वाला था उस दिन भी मैंने यही चीज़ बोली थी आपको कि बजाज हाउसिंग फाइनेंस को 100 से एक सौ दस, नहीं, एक सौ दस से 120 के आसपास अगर ये स्टॉक आता तो मैं बाय करूंगा। हाँ, स्टॉक 150 के प्राइस के आसपास भी एक अच्छे एक्यूमुलेशन जोन में है, there is no doubt about it, क्योंकि ये वो प्राइस है जहां पर स्टॉक लिस्ट हुआ था। लेकिन I will personally prefer to buy this stock in this zone of 110 to 120। यहाँ पर जो लोग बाय करना चाहते हैं, यहाँ पर दोस्तों जो लोग 180 पे बाय करना चाह रहे थे तो उनको 150 पे बाय करने में क्या दुख होना चाहिए। सिंपल सी बात है, कुछ लोग तो 180 पे बाय कर रहे थे ना, तो भाई जहाँ पर 180 बाय कर रहे थे वहाँ पर तो आपको करीब ये 20% के डिस्काउंट पे मिल रहा है। But if you ask me, मेरे हिसाब से स्टॉक 100 से 100, आप दोस्तों मेरा पुराना बजाज हाउसिंग फाइनेंस का वीडियो उठा करके देखिए, तब आपको समझ आएगा कि एक्चुअली मैंने बोला क्या था। फिलहाल दोस्तों बात करते हैं हम लोग कुछ और स्टॉक स्पेसिफिक न्यूज़ की। पहला स्टॉक है जियो फाइनेंस, जिसमें कि बड़ी न्यूज़ ये आ रही है कि sebi ने अप्रूवल दे दिया है। अब sebi भैया जियो फाइनेंस का कैसे अप्रूवल रोकेंगे, तो जियो फाइनेंस का उन्होंने अप्रूवल दे दिया है ब्लैक रॉक के साथ जो म्यूचुअल फंड ये लॉन्च करने वाले हैं। अब दोस्तों आपको मालूम होना चाहिए एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़, sebi ने भी म्यूचुअल फंड और पीएमएस के बीच का एक नया आइटम निकाला है, जिसका उन्होंने कुछ, जिसका कोई नाम, नाम, नामो निशान नहीं है, ना कोई पता है। सिर्फ उन्होंने बोला है कि 10 लाख का कुछ होगा जो कि म्यूचुअल फंड भी नहीं है और ये, अ, पीएमएस भी नहीं है। अब ये क्या है, ये सिर्फ जियो फाइनेंस वालों को पता होगा, मैं आपको सही बता रहा हूँ, please do not, uh, misunderstand me. Jio finance वालों को पता होगा ये 10 लाख का क्या है, और वही लोग इस 10 लाख का जो ये आइटम निकला है इसका सही नामकरण करके आपके सामने पेश करेंगे। अब दोस्तों मुझे ये नहीं पता कि वो क्या नामकरण करेंगे, लेकिन ये अब आप दोस्तों समझ पा रहे होंगे जो मैं बोलना चाह रहा हूँ। फिलहाल जियो फाइनेंस में मेरा व्यू काफ़ी पॉजिटिव है, I am very positive on Jio Finance. और जहाँ तक मुझे लगता है जिस दिन उन्होंने ये 10 लाख वाला जो, अ, नामकरण है वो लॉन्च किया मार्केट में, I am confident it's going to sell like hot cakes.
स्टॉक में दोस्तों my view still positive stock में हो सकता है कुछ थोड़ी सी गिरावट और दिखाई पड़े। बाई चांस दोस्तों स्टॉक इस जोन के आसपास आ पाता है, बहुत बहुत अच्छी बात है, लेकिन देयर इज़ नो गारंटी कि this stock will fall. So in case अगर ये स्टॉक इस जोन पे आप एक्यूमुलेट कर पाते हैं या फिर you know किसी भी लोअर लेवल्स पे एक्यूमुलेट कर पाते हैं, great stock to hold for long term. इसके अलावा दोस्तों EaseMyTrip, that is Easy Trip Planners ने अभी रिसेंटली प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग को सेल किया था और अच्छी खासी होल्डिंग को सेल करा था, सैकड़ों करोड़ों की होल्डिंग सेल करी थी। अब दोस्तों आज के उसके बाद स्टॉक थोड़ा सा गिरा भी है, लेकिन आज के दिन न्यूज़ ये आ रही है कि जो मालदीव्स हैं, मालदीव्स में अभी फिर से टूरिज्म स्टार्ट हो गया है, क्योंकि इंडिया और मालदीव्स के बीच में जो बायलैटरल रिलेशंस हैं वो इम्प्रूव होते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। इनफैक्ट उनके जो हेड हैं मालदीव्स के, उन्होंने भी बोला है कि इंडिया के साथ आ, अच्छे अच्छे रिलेशंस हैं, बायलैटरल रिलेशंस हैं, उनको इम्प्रूव भी कर रहे हैं। सो ईज माई ट्रिप के लिए दोस्तों पॉजिटिव न्यूज़ है, क्योंकि जनरली क्या होता है, इंडिया इसके पास इतना पैसा नहीं है कि वो दुबई, यूएस, यूरोप जाएं। तो भाई जो सस्ती मद्दी कंट्री, नहीं ऐसा नहीं है, I do not want to offend anyone, सबके पास पैसा है। आजकल के ज़माने में किसी को गरीब कहना ही नहीं है, पहली चीज़ तो कि आपको पता ही नहीं उसके पास कितना पैसा होगा। सो जनरली लोग क्या करते हैं भाई, मालदीव चले गए, सिंगापुर चले गए, बाली वाली चले गए, है ना। तो ये जो कंट्रीज़ हैं यहाँ पर घूम करके आ जाते हैं, छोटा मोटा अपना आराम से छोटा मोटा प्लान कर लेते हैं ट्रिप। तो और इसमें Maldives is one of the hot cakes, है ना, बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट डेस्टिनेशन है लोगों के जाने के लिए। तो जैसे ही दोस्तों यहाँ पर ट्रैवलिंग स्टार्ट होगी और मोमेंटम पकड़ेगी, मेरे हिसाब से ईज माई ट्रिप के लिए एक पॉजिटिव न्यूज़ होने वाली है। So overall I am very positive on EaseMyTrip as well. Adani Wilmar limited में दोस्तों फिर से बहुत गजब की न्यूज़ है। पिछले साल के कंपैरिजन में अभी अभी जो अपडेट आए हैं, पिछले साल के कंपैरिजन में 16% ईयर ऑन ईयर सेल्स इंप्रूव हुई हैं। बहुत ही ज़बरदस्त। और सिर्फ आ, ऐसा नहीं है ऑयल सेगमेंट में ही, ऑयल हो, फूड बिजनेस हो, हर एक सेगमेंट में पल्सेस का बिजनेस हो, शुगर हो, पोहा हो, हर जगह पर उन्होंने डबल डिजिट ग्रोथ डाली है। एक बहुत ही सॉलिड मोमेंटम दिखाई पड़ रहा है। स्टॉक भी अगर आप देखें तो पिछले तकरीबन डेढ़ दो सालों से स्टॉक बिल्कुल एक रेंज में है। ओवरऑल अगर आप मुझसे पूछें, एक अच्छी वैल्यू मिल रही है यहाँ पर, बट हाँ, अगर आपको अडानी ग्रुप के stocks में इन्वेस्टमेंट करना है, रिस्क एपेटाइट होनी चाहिए। बजाज फाइनेंस के बारे में मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है। दो स्टॉक दोस्तों जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए। One stock is Apollo Tyres, जिसमें कि L I C housing finance ने अपने स्टेक को बढ़ाया है। पहले उसके पास था, पहले भी इनके पास शेयर थे, ऐसा नहीं है, four nine, four point eight nine eight three percent की स्टेक होल्डिंग थी एल आई सी की, जो कि बढ़ करके अब इन्होंने five point zero three zero, five point zero three zero percent कर दिया है, है ना। और इस जितने शेयर्स को खरीदा है उन्होंने फाइव थर्टी वन रुपीज़ के प्राइस पे शेयर को खरीदा था, अभी स्टॉक रेट कर रहा है पाँच सौ ग्यारह के प्राइस में। अब दोस्तों अगर आपको आपने किसी स्टॉक को बाय ये किया है, ये स्टॉक तो दोस्तों मैं बेचूंगा जब ये स्टॉक पाँच हज़ार जाएगा। अब दोस्तों अगर आपके टारगेट टेन एक्स हैं तो स्टॉक अगर दो चार रुपये गिर भी रहा है, दस बीस रुपये गिर भी रहा है, तो इतना टेंशन नहीं ली जाती है। वहीं सिमिलरली जैसे मैंने आपको जियो फाइनेंस के बारे में बताया, वहीं पर बात करें हम लोग जीआरएसई की। जीआरएसई में बड़ी न्यूज़ ये है कि कंपनी ने कंपनी को 908 करोड़ का बड़ा ऑर्डर मिला है, जिसमें कि कंपनी एट शिप्स बनाएगी, एट वेसल्स बनाएगी और ये मल्टीपर्पज़ वेसल्स होंगे। सो दोस्तों, जैसा कि हम लोग जानते हैं, ये शिप बिल्डिंग का काम करते हैं और Indian navy, Indian coastal guards, इसके अलावा दोस्तों बाहर कंट्रीज़ में भी अपनी शिप्स को एक्सपोर्ट करना शुरू कर चुके हैं। सो स्टॉक तो दोस्तों ये बात जान करके, इस न्यूज़ को जान करके, इस तरह के अपडेट्स को जान करके ऑलरेडी मल्टी बैगर रिटर्न्स दे चुका है। अगर आप देखें 2024 के आ, के मार्च में स्टॉक 600 के प्राइस पे था, छः सौ रुपये का शेयर अट्ठाईस सौ रुपये चला गया। सिर्फ कितने समय में? चार महीने में चार गुना, चार महीने में चार गुना। Are you serious? सो यहाँ पर स्टॉक में एक्यूमुलेशन की अपॉर्चुनिटी है, लॉन्ग टर्म का व्यू है तो स्टॉक काफ़ी पॉजिटिव है। शॉर्ट टर्म में दोस्तों थोड़ा सा प्रेशर दिखाई पड़ रहा है, ऐसा लग रहा है स्टॉक हो सकता है पंद्रह सौ रुपये के आसपास आता हुआ दिखाई पड़े। सो जो लोग बाय करना चाहते हैं थोड़ा सा कॉशन रखें, क्योंकि जिस प्रकार की मार्केट में वीकनेस है, थोड़ी सी वीकनेस हो सकता है और कंटिन्यू रहे। कितनी वीकनेस आगे कंटिन्यू रहेगी वो मैं कल शाम को छः बजे आपके साथ डिस्कस करूंगा, क्योंकि लास्ट वीक के टारगेट्स ऑलरेडी हिट हो चुके हैं। तो so my friends, thank you so very much, bye bye for now.